हमारी आज की कहानी है दबंग बहू आईए सुनते हैं रीमा एक सांथ वो अच्छे सुभाव की लड़की थी उसकी पढ़ाई पूरी होते ही उसके माता पिता ने उसके लिए रिस्ता ढूनना सुरू कर दिया हाला की रीमा की बहुत इच्छा थी नौकरी करने की और थोड़ा ठहर कर शादी करने की पर उसके माता पिता नहीं माने और उसकी शादी करा दी रीमा की ससुराल में उसके सा ससुर और एक छोटी ननन थी रीमा के माता पिता ने अपनी तरफ से बहुत अच्छा रिष्टा धूना था अपनी बेटी के लिए और अपनी शामर्थ से ऊपर उठकर शादी की थी लेकिन रीमा के सस्वलाल वाले बहुत लालजी थे साधी के कुछ समय बाद ही उन लोगों ने रीमा को और दहेज लाने के लिए परिशान करना शुरू कर दिया साल भर तक ऐसा ही चलता रहा रीमा अपने माईके वालों से मांग कर अपने सस्वराल वालों का घर भरती रही लेकिन उसे ऐसे मांगने में बहुत शरम आती थी और शाथ ही अपने माईके वालों के उपर तरस भी आता था क्योंकि उसे पता था कि उसकी सस्वराल वालों की मांगे पूरी करने में उसके मम्मी पापा का हाथ बहुत तंग हो गया है और उनके उपर करजा चढ़ना भी शुरू हो गया है लेकिर रीमा बहुत मजबूर थी क्योंकि अगर वो अपने सस्राल वालों की बात नहीं मानती थी तो सब मिलकर उसकी बहुत पिटाई करते थे और कई दिनों तक खाने को भी कुछ नहीं देते थे रीमा ने अपने मम्मी पापा को अपना दुख समझाने की बहुत कोशिश करी लेकिन वो लोग बड़ी पुरानी सोच के थे उनके लिए बेटे की रच्छा करने उसे मायके वापिस बुलाने से ज़्यादा आशान उसकी सस्राल वालों की मांगें पूरी करना था रीमा ने अपने पती को समझाने की कोशिश की लेकिन वो हर बार की तरह नहीं माना तब रीमा ने कहा कि मैं नौकरी करना शुरू कर देती हूं तब आपको मेरे मायके से कुछ मांगना नहीं पड़ेगा तब उसके पती और सस्राल वालों को लालच आ गया उन्होंने ये सोच कर कि अब तो रीमा के मायके से पैसा मिलेगा और रीमा की नौकरी से भी उसको नौकरी के लिए हां कर दी रीमा ने स्कूल में नौकरी करनी शुरू कर दी रीमा शुबा घर का शारा काम करके जाती थी और दो बज़े घर आकर फिर खाना बनाती और बाकी काम निप्टाती थी घर में कोई उसकी मदद नहीं करता था लेकिन फिर भी रीमा को तसल्ली थी कि अब उसके मायके वालों पर वोह और बोश नहीं बनेगी नौकरे करते हुए रीमा को एक महीना हो गया तनख्वा मिलते ही उसकी सास फट से उससे सारी तनख्वा छीन लेती है लेकिन रीमा को तसली हुई कि अब उसे दहेच के लिए परिशान नहीं होना पड़ेगा ऐसे ही एक महीना और बीद गया अगले महीने की तनख्वा उससे लेने के बाद उसके सास ससुर ने फिर से उसे अपने मायके वालों से मांग कर लाने को कहा रीमा पर तो दुखो का पहार तोट पड़ा उसने क्या सूचा था और क्या हुआ उसने अपनी ससुराल वालों को समझाने की कोशिश करी कि अब तो मैं कमा कर लाती हूँ और आप सब के हाथ में रखती हूँ तो अब मेरे मायके वालों को परिशान मत करें ऐसा सुनकर सबने मिलकर रीमा को खूब मारा और कुछ खाने को भी नहीं दिया खुब मार पढ़ने और भूग के कारण रीमा की हालत बुरी थी तो उसने सोचा कि वो आज स्कूल नहीं जाएगी और कल जाकर इस्तीफा भी दे आएगी क्योंकि नौकरी करने का उसे कोई फायदा तो हुआ नहीं अपित काम और भी बढ़ गया अगले दिन सुबा दुखते सरी के साथ घर का काम निप्टाने के बाद जब रीमा इस्कूल जाने के लिए तयार नहीं हुई तब उसकी सास रीमा से कारण उचने लगी तब रीमा बोली कि मैंने नौकरी इसलिए की थी ताकि आप सब मेरे माय के वालों से दुबारा कभी दहेज ना मांगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो इस नौकरी का क्या फायदा तो मैंने सोचा कि मैं ये नौकरी छोण देती हूँ जैसे ही रीमा की सास को पता चला कि रीमा ने नौकरी छोणने का मन बना लिया है तो उसने घर में सब को इकठा कर लिया और सब ने पहले रीमा को खूब सुनाया और फिर खूब पीता रीमा ने आखिर में सब के सामने हाथ जोड लिये और माफी मांग कर कहा कि अब वो नौकरी नहीं छोड़ेगी सास ने हसी उडाते हुए कहा कि आगे से सोच संभल कर रहना वरना ये तो ट्रेलर है बस रीमा बेचारी बस रो कर रह गई और अगले दिन से स्कूल वापिस जाने लगी सस्वाल वाले तंखवा एंट लेते और दहेज की फरमाईस करते रहते एक दिन रीमा ने घर में कहा कि उसके स्कूल का आधे घंटे का टाइम बढ़ा दिया गया है और अब वो दो की जगार धाई बजे आप आएगी उसकी सास ने सुना तो कुड़कुड करने लगी लेकिन नौकरी छुड़वाने के लिए भी तयार नहीं हुई ऐसा करते करते छे माँ बीद गए एक बाल फिर रीमा की सास ने नए बीड की फरमाईस कर दी कि अब मेरा बीड पुराना हो गया है जा अपने माईके वालों को कह कि एक बीड भेज देंगे रीमा ने साफ साफ ऐसा करने से मना कर दिया गुस्से में सास समेत सब लोग उसको पीटने को खड़े हो गए जैसे ही सास ने हाथ उठाया रीमा ने उसका हाथ पकड़ कर मरोड दिया सास दर्द से बिलविला उठी ये देखकर रीमा का पती उसे गालिया देनी लगा और उसको मारने लगा लेकिन ये क्या रीमा ने उसको भी हाथ पकड़ कर जटका दे दिया और दो जम कर थपड़ लगाए सारा घर हैरान खड़ा रहे गया रीमा भोली किसी और ने भी जोर अजमाईस करनी है तो बताओ लेकिन कोई आगे नहीं आया हमेशा चुप रहकर मार खाने वाली रीमा के नए आउतार ने सब को डरा दिया था रीमा ने कहा कि उसके स्कूल का समय जो आधा गंटा बढ़ा था उसमें सब बच्चों और टीचर्स को सर्फ डिफेंस के ट्रेनिंग दी गई थी और अब 6 महीने हो गए उसे ये ट्रेनिंग लेते हुए दीमा ने कहा कि अब तक जो हुआ वो मैं आगे सहन नहीं करूंगी और ना ही ये घर छोण कर जाऊंगी अब मुझे मेरा हक लेना आ गया है चाहे आप उसे प्यार से दो या डर कर दो सभी घर वाले रीमा का दबंग रूप देखकर हैरान और डरे हुए सो कुछ नहीं बोले और दबंग बहु ने अपना जीवन आखिर कार समाही लिया उमीद है आप सब को ये कहानी पसंद आई होगी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नई कहानी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद